हलो फ्रैंट्स लेट्स पको में इम्रान आज आपकסा कॉागत करता हूं लेट्स convene प्रेशार वेशरेशिंग वीडियो टुटुरियल पूर में आज हम यहां fabrication drawing study of general pressure vessel, jacketed vessel और rimetted coiled vessel के बारे में जानने वाले हैं इन सब के बारे में details study करेंगे, इनका fabrication drawing कैसे study करते हैं और हमें fabrication के aspect क्या क्या इन drawings में देखना चाहिए और क्या क्या होता है और कैसे study किया जाता है वो इस pressure vessel के tutorial 4 में हम देखने वाले हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू लेट्स तो आपने फैब्रिकेशन में काम करना वालों के लिए बहुत ही अच्छे-चे टूल्स डेवलक किये हुए जो की हमारी वेबसाइट पर एवेलेबल है और यह स्क्रीन पर जो आपको जितने नाम दिख रहे हैं यह सब टूल्स एंड से भी होगा आपको एकुरेसी मिलेगी और आपकी वर्ट की एपिसेंसी भी बढ़ेगी और आपका जो मिनिम्यम टाइम है फैब्रिकेशन का वो रिडूस हो जाएगा और यह आपको बहुत ही हल्पूर रहेगा तो इसलिए मैं आप से गुजारिश करूँए कि आप इन सब पूड रहता है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताए कि कौन सा टूल से जो आपको जरूत है तो अगर हमें कमेंश करके बताएंगे तो हम उस पर जरूर काम करेंगे और वो टूल्स भी आपके लिए लेके आएंगे पहले मैं आपने नए वीवर्स को बता दू जो लोग पहले बार हमारे चैनल को विजिट किये तो लेस्ट पर में हम फैब्रिकेशन से रिलेटेड वीडियो पोस्ट करते हैं तो आपको अगर फैब्रिकेशन से रिलेटेड नॉलेज बढ़ाना है तो आप ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि आपको भी बारे में सीखने में आसानी हो और आपके प्रेंड के साथ कि यृवर्स कि नॉलेज बढ़ा ले Ettौि और लेटेस्ट नोटिफिकिशन के लिए बेल आइकन दबाए तो चलिए अब हम अपने आघ के टॉपिक के तरफ मुह करते हैं और हमारे आघ के टॉपिक के बारे में प्यांगरी लेते हैं तो फैब्रीकेशन में सब से पहले drawing study करना बहुत जुलूरी हैNIS इसलिए हमने ये वीडियों बार फीडियो से पहले बनाया है पीछले वीडियो में आपको वोवन भी दिया थे जो जो fabrications में लगते है उनके अब actual में हम जो फैब्रीकेushen drawing buffer करते हैं actual practice में उस ऐस फैब्रिकेशन drawing को particular focus करें उसी के बार में जानकरी लगें ताकि आपको फैब्रिकेशन में काम करते होक्ते अजानी हो और अब का उसमें का जो point of interest हो कह के चीज़े रहती है उनको कि तरह से refer करना है और किस तरह इस वीडियो का मोटो यह है कि आप इस वीडियो करना सिखे तो आप यहां से कोई भी ड्राइंग स्टेडी कर सकते हैं पर हमें आप झित् चाहिए और हमें कह चीज़े को रेफर करना होता है वह इस पेरामीटस में हैं सबस्क्रेख तो हमारी साफ सह से हम कौन से ड्राइंग से लेख करना है क्या हो द्राइंग सिच्ट दुस्तरा ड्राइंग नेमप्लेट होता है उसके बारे में क्या डिटेल्स होती है क्या होना चाहिए वह हम देखेंगे में थ्लोव में, जहाके होता है है तो कहा है उसके सकता है और इसके इसके बारे में देखेंगे, next उसके drawings में कौन-कौन से views होने चाहिए, कौन-कौन के dreams होते हैं, उन views को कैसे दूड़े और उनके बारे में कैसे study करें, next drawing dimensional reference and details, यहने drawings के तो dimension का reference कहा से लिया गया है और कहा से बाकी dimensions देना जरूरी है, वो इस parameter में cover करेंगे, then nozzle, drawing part detailing, यहने drawing के part detailing कै से की जाती है, वो बात देखेंगे, उसके बात nozzle orientation क्या होता है, और वो कहा पर होता है, वो देखेंगे, drawings के welding details, drawing में कहा दिये जाते हैं, कौन-कौन से welding details होना ज़रूरी है, वो देखेंगे, उसके बात drawings में nozzle और manual का detail क्या होता है, कहा होता है, और कैसे दिया जाता है, उसक इस फबर्रिकेशन ड्रोहिंग के क्या चीज यो क्या होना चाई है उसके अंदर क्या होना चाय है उसके बारे में ज्या चीज़े głi है वो सब हम इस fabrication drawing के study करने वाले इन तेरा पेरामेटर्स के साथ और इन तेरा पेरामेटर्स के बाद हम specially एक आपको तीनो जो जन्दल जन्दल स्पेशल वेसल का drawing देता है वो study करेंगे उसके बाद जैकेटेड का और लिंपेड को वेलगाद तीनो ट्राइंग study करने के बाद हमें पूरे फैब्रिकेशन का अल्मॉस्ट मैक्सिम्म स्टड़ी करना पता जल्दाएग क्या है उसमें क्या के चीज़े देखनी है वो सब इस पेरामेटर्स के जरी हम समझ लेगे ताकि जब हम फैब्रिकेशन शुरू करें तो हमें पता जले की ранее कि कोन सी चीज हमें हमें कहां क्या चीज देखने हैं ताकि हम और जब फैब्रिकेशन में प्रेक्टिस आप चलनों करोगे तो अपने आप भी आपको ड्रॉइंस में कहके चीजे हैं यह आपको बैसिक पता मुना जीए आपको ड्रॉइंस में क्या होता है कहा क्या होता है इसलिए इस विडियोज में हमने फुरे 13 एसपेक्ट और 13 परामेटर कवर किये दाकि को और कौन से ड्राइंग के शीट होते हैं और कौन कोंते पर साइज के ड्राइंग यूज़ू होते हैं वह हम देखे हैं इसमें A0 A1 A2 A3 A4 A5 यह मैं नार्मली इतने यूज़ू होते हैं यहां तक तक भी कोई नहीं जाता है, A4 तक ही usually sizes papers की use होते हैं, fabrication में क्योंकि कोई small scale में निकाल नहीं होते हैं, A4 तक ही जाते हैं, A4 से कम size कोई refer नहीं करता, पर उसका पता होना चाहिए, इसलिए हमने A5 तक के dimensions यह आपको दिये होगे हैं, तो इसमें सबसे पहले जो होता है, ओ है A0, A0 को size होता है, 841 by 1189 mm, यह इसका size होगा, यानि इसका width थे, यह 1189 रहेगा और इसका height 841 रहेगा, तो यह इस तरह से इसको classify किया जाता है, और इसका size इस तरह से दे पर जाता है, सबसे बड़ी size को नाम देते हैं A0, इसका next इससे small size है, वह है A1, A1 का size होता है 594 by 841 mm, यह 594 होएगा और यह 841 mm रहेगा, यह इसका width इसका, यह normally क्या है, A1 जो है A0 के half में है, यह अगर हम A1 sheet को अगर 2 part में किया जाए, तो हमें A0 sheet अगर हम उसको 2 part में किया जाए, तो हमें A1 के 2 sheets मिल सकते हैं, यह जो A1 है वह A0 के double है, यह 0 में से हम A1 के 2 sheets बना सकते हैं, इसका half है, A0 का area जो है, उसका half area A1 का है, उसका half size है C, उसका है, तो सबसे बड़ा size होगे A0, उसके next होगे A1, A1 A0 के half है, याने A0 में से हम A1 के 2 sheets बना सकते हैं, यह वाला और यह पूरा वाला भाहर का वाला जो दिख रहा है, next sheet का size A2, A2 है 425, 594, A2 का size यह एक size दिखाया जो आपे A2, A2 का size इतना होता है, 425, 594, अब यह A2 जो है, यह A1 का आदा होता है, अगर हम A1 को half part में डिवाइड करें, 2 part में डिवाइड करें, तो हम A2 के 2 sheets मिलेंगे, तो इस तरह से यह आगे चलता जाता है, तो याने next 2 sheet आती है, वह previous wall में से 2, उसी तरह A3 का size 297 by 420, यान अगर हम यह होगे A3 वाला आपका, इसका size 297 by 420 है, अगर हम A3 के sheet चाहिए, हम A2 को अगर हाप करेंगे, तो A3 के 2 sheets मिल जाएंगे, याने A3 जो sheets है, वह A2 के हाप है, याने A2 में से हम A3 को 2 sheets बना सकते हैं, उसी तरह next A4, A4 normally use होते हैं, हम अगर हम normal case में A4 ही size ज्यादा तरह use करते हैं, 210 by 297 का size होता है, और A4 जो है, हम A3 के हाप होता है, याने A4 का paper हम A3 में से 2 size बना सकते हैं, 2 papers हम A4 के बना सकते हैं, next A5, A5 149 by 210, A5, A4 के हाप हैं, याने A4 में से आप A5 के 2 sheet बना सकते हैं, इस तरह से आगे चलता जाता है, जो next size आती है, वह उसका हाप करते हैं, next size बेसिकली इसका area होता है, वह next sheet का हाप area होता है, नार्मली A0 का area होता है, वह 1 square meter होता है, अगर लेंध्ट तू लेंध्ट रेशो देखें, तो 1 as to root 2 होता है, अगर इसका आप sheet का length to, ने width to, width to length ratio का टेखें, यह होता है, 1 as to root 2, यह इसका length to width अगर पेपर के sizes आपको पता है, तो आप आसानी से drawing का size पता कर सकते हो, ऐसा को चुन में, तो drawing sheets के sizes इसलिए पता होना चीए के sizes है, तो इसका use मैं सबसे पहले आपको पता, तो A0 size है सबसे बड़ा size होता है, नॉर्मली क्या है, जो हम drawing बना रहा है, जो fabrication drawings, जो भी draft कर रहा है, जो draftman है, उसका basic responsibility यह होता है, कि वो drawings, ऐसी sheets और इस size में print करें और plot करें, ताकि जो उसको study करने वाला है, वो आसानी से पढ़ सके, यानि कि उसके eyes को visually पूरा दिख सके, यानि उसे किसी चीज़ को पढ़ने में परिशानी ना हो, यानि वहां कि जो letters वेगर है, वो उसको आसानी से visible हो, दिखे, कोई lines वेगर है, यानि कि जो drawings में जो भी content है, वो आसानी से visible होना चाहिए, इसी तरह drawings का sheet size, decide किया जाता है, अगर आप A0 में drawing print और plot कर रहे हो, आपको कोई बड़ा drawings है, बड़ा scale में है, तो बड़ा है, अगर आप इसको A4 में print करने जागा, तो वो काफी नजदिक नजदिक और काफी छोटा size हो जाएगा, और जो पढ़ने वाला है, वो उसको आसानी से पढ़ने कर पाएगा, इसलिए वो साइज हम बेफर नहीं कर सकते हैं, इसलिए drawing sheet इस तरह से decide करें, इस तरह से select करें कि जो पढ़ने वाला है drawing वो आसानी से पढ़ सकते, यही इसका basic motor है, अगर आप और cost होई देखेगा हो, तो A0 का ज्यादा cost होता है क्यों ज्यादा size बड़ा होता है, इस तरह से होता है, तो normally कि अगर कोई छोटा drawing है, जिसमें ज्यादा detailing नहीं है, वो अगर वो A4 size में भी print करता है, और A4 size में visible अच्छा होता है, सारे dimensions हम पढ़ सकते हैं, सारे drawings वाह से देख सकते हैं, आपको कोई तकलिव नहीं है, आसानी से पढ़ सकता है, तो हम A4 में print करेंगे, अगर हम A4 में print अच्छे से visible नहीं है, तो आप A3 में कर सकते हो, उसके next ऊपर की size जा सकते हैं, इस तरह से हो, अगर A3 में भी अच्छा visible नहीं है, तो A2 में जा सकते हैं, और A drawings का proper skill select करके, आपको सारी चीज़े आसानी से visible हो जाएगे, और आप आसानी से बाहत पढ़ सकते हैं, drawing read कर सकते हैं, तो drawing sheet करने से पहले, drawing readable होना जरूरी है, और readable होने के लिए proper drawing का sheet size होना जरूरी है, तो इसलिए draftman और जो print करना है drawing दे रहा है, तो basic responsibility है, कि वह particular size select करे, ज इससे पढ़ने वाले का drawing readable हो और visible अच्छी तरह से पहले, तो इस तरह ही यह वो कर सकता है, next हम parameter देखेंगे drawing का drawing name plates, चलो मैंने drawing से separate किये हुए है, ताकि आपको आसानी बाद में जब आप verticallyly पूरा drawing देखेंगे, तो यह कौन सी चीज़े कहा होती है, आपको मैं वहापे आपको इतना ही section दिखाया है, जितना की parameter में हम cover कर रहे है, तो next जो हमारा parameter हो drawing name plate details, यानि drawings में जो corner होता है, lower right corner, वहाँ पे drawing name plates बना होता है, यानि drawings के बारे में वहाँ पे दिया होता है, कि drawings का name plate में क्यके सीज़े है, तो इसमें सबसे पहले है कि यह जो box बना रहे है, यहाँ पर आपका company का नाम हो जाएगा, आपका जो भी काम है, जैसे कि हमारा अगर मैं अपना देखू तो यहाँ पर let's tap, let's tap educational services, services होगा, next यहाँ पर consultant अगर हमरा इस drawings में कोई consultant इन वारे तो उसका नाम होगा, consultant का name जो भी है, next उसा client, किस client के लिए हमें बना रहे है उसका नाम होगा, जो भी होगा, पर्टिकुलरी उसका नाम यहाँ पर होगा, और यहाँ पर होगा इस drawing का title यहाँ क्या चीज का है, वो यहाँ पर जैसे कि, अगर हम देखें, जैसे reactor में जाएगे तो 0.5KL reactor, यहाँ तो जो भी प्रेशेर उसले, जो size का है, वो यहाँ प्रेशेर उसले, जो equipment का नाम है, व तो यहाँ पर जो इस drawing का title है, उस drawing का नाम यहाँ पर दिया जाता है, title के section में, और उसका capacity अगर नीचे लिखा हो, तो बहुत ही अच्छा रहता है, ताकि जैसे हो सकते हैं, आप हो, 1KL tank, जो नाम होता है, title हो, अलगल होता है, equipment के साब से title आप कुछ भी दे सकते हो, तो company क नाम हो गए, आपको consultant हो गया, client हो गया, title हो गया, उसके बाद इस equipment का tag है, यानि इस equipment को identify करने के लिए कुछ tag number दिया रहता है, जो normally company decide करता है, या तो already producer ने भी tag दिया रहता है, तो उस रिसाफते equipment का जो भी tag है, जो decide किया गया पहले से, तो वो tag आप आप दिया सकते है, अगर नहीं दिया तो आप भी दे सकते है, आपको identification के लिए देना जोरो, जैसे आप अगर storage layer तो ST101, ऐसा को भी tag दे सकते हो, ये tag अगर आप दिया भी रहता है, आप वहाँ से भी देख सकते हो, कौन से equipment करके tag है, और यहां से डाल सकते हो, अगर project wise है, अगर कही कुछे detail न कहा है, तो आपको वह कहाँ भी हो, तो उसके बारे पर आचल जाएगा, ये कि short हो जाएगा, आपको पूरे detail थ्यान में रहता है, ज़रो तनी tag numbers दे उसका information, store कर सकते है, उसके बाद किता है project, और अगर इस project को कोई नाम दिया हुआ है, तो आप दे सकते है, जो भी प्रोज drawings का number, यानि जो drawings हम बनें, उसको एक particular number दिया जाता है, ताकि, वो futures में भी हम drawing को refer कर सके, सब लोग drawing के reference से ही सारा communication रख सके, इसके लिए, हर drawing को drawing number होना ज़रू है, तो drawing number भी हर को ये अपने-पने हिसाफ से देता है, जो designers और जो ड्राफ्टमें होते है, उने पता जाता है कौन सा drawing किसके लिए बना है, ताकि futures में भी अगर reference हो, देखना हो drawing तो हमें drawing आसानी से मिल सके, इसलिए drawing number देना जरूरू है, ताकि हमें धूमने में आसानी हो, तो drawing number यूनिक दिया जाता है normally, हर एक को अलग लग दो तो वो ज़्यादा बेटर रहता है, ताकि आपको कभी अगर भी उस drawings को refer करना हो, किसी client का कोई problem हो, कोजी भी हो maintenance अगर इस देखना है, तो हमें drawing number से हम उस drawing को track कर सकते हो, और वो आप जून सकते है, इसलिए drawing number ज़रूरी है, तो यहाँ पर drawing number होता है, यहाँ पर दिया होता sheet, sheet 1 of 1 का मतलब होता है, इस drawings इस particular equipment के लिए एक ही sheet में drawing बना होगा, अगर यह 1 of 10 होगा, तो याने इस drawing को 10 sheets में बना होगा, याने 10 pages में यह drawing बना होगा है, और इसमें से यह first page इसलिए 1 of 10 लिखा रहेगा, अगर 1 of 10, 1 of 2, 1 of 5, इस तरह से drawing जितने drawings म बने होगा है, जितने pages में बने होगा है, उस तरह से sheets के हिसाफ से, यहाँ पर उसका sheets का marking होता है, यह sheets का कितना page, यह 1 of 10 है, यह 1 of 10 है, यह एक ही sheets में पूरा drawing बना होगा है, और एक ही में इसका सारे detailing दिया होगा है, और इसलिए हमें इसके other sheets refer करने की ज़रूत नहीं है, अगर यहाँ पर दूसरा है, 1 of 2 है, 1 of 5 है, तो आपको उसके patch और sheets भी आपके पास होना जरूरी है, तो आप सबसे पहले यह refer, refer करते के ध्यान में रखिए कि अगर आपके पास कोई drawing आया है, तो यह sheet कितने और कितना है, यानि 1 of 10 है, 1 of 2 है, 1 of 5 है, जो भी है, 1 of 2 है, जो next drawing में भी होता है, next sheet में भी होता है, तो आपको आशानी से correlate आप कर सेको, इस लिए sheet का आपको देखना भी जरूरी है, इस paper, one of कितना है, यह देखना बहुत जरूरी है, next case का revision, revision यहाँ पर drawing का revision होना जरूरी है and a angles में सबसे पहला revision होता है, हो जोюरो ही होता है, जब पढ़ा जाता है जिदुर से next revision होगा तो one होगा next होगा टू होगा इसी तरह से इसके drawings के revision से आप किये जाते हैं तो यह drawings कितने revisions का है वो यहाँ पर होना जरूए है और revisions भी हमें पता इसलिए होना चाहिए कि अगर हम particular कोई drawing refer कर रहा है तो हम उसका जब reference देते हैं तो उसको drawing number उसका revision number देना बहुत ज़र्वी होता है ताकि जो drawings जिसने बनाया है वो उस drawing को track भी कर सके और identify कर सके यानि कि कौन सा drawing आप particular refer कर रहा है और कौन सा revision का drawing चल रहा है तो जो latest revision होता है वही follow कि जाता है बाकि revisions में जो changes होने के पास रहते तो उसको इस जो section है इतर का यह drawing वाले के लिए जिसने बनाया वह अपना यहां पर नाम देगा नाम देगा या तो जो भी उसका identifier हो दे सकता है अगर मैंने बनाया तो मैं अपना नाम लिख सकता हूँ या इम्रा जो भी नेक्स्ट उसको चेक भाई यानि इस drawing को किसने चेक किया है उसका sign यहां पर रहेगा बेसिकली साइंस के लिए है यानि इस पर्टिक्लर ड्रॉइंस को कितने इक्विमेंट है जो भी वन केल टैंक है जो भी रियक्टर है जो भी आप बना रहे है उसका ऊर्टिक्टी कितना बनाना यहानी एक ही पीस बनने वाला है दो बनने वाले चार बनने वाले वह यहां पर हो गया यहां लिवा खूंटिक्टी करके जैसे ऐसे लिखके भी होता है और कोई कौंटिटी यहां फी देता है यह नॉर्मली क्या है इस ध्राइंग नेम प्लेट में जो चीज रहा जिया है इस ड्रोइंग पर्टिकुल है किस बना आए है 1S2 में बना है 1S2 Stone इस द energ american Flame जरूरी है यानि की जो ड्रोइंग बन था है अलग सैजरी अलग 2S2 1 में बनता है पर जब हम उसको एक्ष़ीन करनेा जाते वह गज्धर करें तो ँप नहीं बहुत उस सीपmer लगेगा तो इतना बड़ा sheet size पर हम प्रिंट कर भी नहीं सकते हैं ना तो इतना वह इतना costly भी हम नहीं जा सकते हैं drawing strip ड्राइंग रिडियेबल होना चाहिए होई sheet size में हम प्रिंट करते हैं तो इसलिए scale इसलिए कि आपको बड़ा size का drawings कम साइट में यानि को स्केल करके छोटा करके आपको आज इसलिए ड्राइंग को स्केल में ड्राइंग किया हुआ है वह वह ब्रणी के लिए पर स्केल भी यार पता है सबसे पहले पता होना चाहिए उसका ट्राइंग नंबर उसका रिवीजन और अगर रिवीजन वन हो गया तो यह डिट चेंज होके वन वाला डेट आता है यह अपने ध्यान रखना है जिस दिन भी अपडेट किया उस दिन का डेट यहां पर होता है कुछ लोगों के नेमपलेट फॉर्माट में यहां पर एक सिम्बावल होता है यहां पर द्राइंग शि सिम्बावल होता है जो ऐसा वाला मैं देखा अपा पॉस्ति द्राइंग में वह भी होता है कि वह दिया रहता है याने कि ड्राइंग बनाएग वह यहां पर होता है तो नॉर्मली हम तो भी जो फैबरिकेशन में थर्ड अंगल यूज करके लिपें बनादें ताकि वही नर प्रोजेक्शन से बनाए कि आपको पता चल सके इसले हैं इसकेस में ड्राइंग की नेम प्लेट में होता है तो नेम प्लेट में यह जो चीज़े ते यह सबसे जरूरी थी जो भी हमने भी देखी तो यह सब चीजे में होना जरूरी है वही मैंने आपको explain किया कि यहां के नेम प्लेट में यह से detailing रहती है करके तो इस तरह से आप basic जो details है आप यहां से आपको पता लग सकता है जब आप ड्राइंग पर्टिकुलरी हैंडल करेंगे रेफ़र करेंगे तो आपको पता लग जाएगे details का होती है फ़ड़ा वो changes इस चार्ट जो है वहार ड्राइंग में होता है क्योंकि जो एक बात बनी हो ऐसा नहीं कि हर पहली बार में परफेक्ट बन जाएगी हर बार कुछ अलव होता है अगर कुछ भी ड्राइंग में changes हो गया तो उसका revision करना पड़ता है और revision करने के बाद उस revision चार्ट में में mention होना चाहिए कि किस से revision किया गया है इसके बात revision किसने बनाया है कौन सी तरीक को revision किया गया इस तरीक के basically ऐसा चार्ट बना होता है आपके ड्राइंग में नीचे आप जहां देखोगे या तो आपके गष्पने साइड में रहेगा यहाँ पर रिविजन चार्ष होता है बेसीकलिए रिविजन नंबर एक कोलम होता है डिस्क्रिप्षन का कीजने का किसके चेक चेक किया है मि हैं आगज घ्रफरेजैन और होицा 5ट Bem 0 बनाए वो इस होता है ऑर नोपलेट में होता है यहां पर होता है होता है और बना है टो यहाँ पर ह데के लिग और ज़ीत बना है होता है डिटेलिः यहां रहता है सफरोड़ादAK siamo रिवीजन बनेक्सक्राइंग और लिखेगा है किसे लिखेया रिविज्राइचन देशन और झांडेक्सका किनल ऑरस्मा लुए्येंग लिखें किसे ट्राइंग न producesक्राइंगला revitalis Roland himself 121 तो 味नेक्सका धालिफन भाई सही भ Moyes पर्टिकुलरी चेक कर सकते हो और एक बात इसमें ध्यान में रखने की बात यह है रिवीजन जब भी होता है तो उसको किसी तरह से हालेट किया जाता है जो चीज चेंज हुई है वहाँ एक ऐसा सिंबॉल बनाया रहता है ताकि आपको पता चले कि रिवीजन वन में यह चेंज हुआ है इसे ऐसा है कुछ लोग क्लाउड करके लिखते है रिवीजन वन पर नॉर्मली एक ट्रेंगल बनके उसके अंदर दिया रहता है वही रिवीजन का सिंबॉल है इस तरह से दिया रहता है उस जो जहां पर चेंज हुए वहां पर एक ऐसा आइडेंटिफायर मार्कर लगा रह जब भी आप काम कर रहें अगर आप को कोई ड्राइंग मिले हैं तो सबसे पहले आपने वही देखना है कि ड्राइंग रिवीजन में क्या हुआ है और इसका इप कहा कहा हुआ हुआ है यानि है रेड कलर में हैलेट जाद है नर्मली कि ताकि जो देखने वाला है वह आसानी से धूंद से किया रिविजन हुआ है और चैंज हुआ है तो इसले ट्रैक करने के लिए इसे ट्रेंगुलर सिंबॉल और अगर आपको चैंज किया रहे तापको आपको आथा नहीं हो अगर आपके पास प्रिविजन डॉयंग आ रहा है तो आपके सबसे पहले यह जरूर देखना कौन सा है और्फ किपेस्ट रिव यहींज किपर्ड टू चैंज हुआ किए है और वो कहा कहा उस्तेशनमें रिप्लेक किया है वहां वहां पने इस रिभीजन का शीम्बॉल बना रहता है आपको वहां जाके रेफर करना है कि रिव लेटेस चल रहा है, वो रिविजन क्यों चेंज किया गया है, वो किसने बनाया है, इसने चेक किया है, और कौन से डेट को रिविजन पर्टिकुलर्ली हुआ है, ये रिविजन चार्ट से यही पतल लगेगा, इसका रिविजन कौन से चल रहा है फिलाल में, और आप कौन सा युसं डिय हो निखति एसका द्रोइफल के डिजाइं डीटेल परेक्निकल के डिजाइन डिजाइन डीटेल रहे था है ऑघ के यूससी पर्याइन डिप्मे이스् डीजाइन के डीजाइन के डातर है QS तुम्ल neg माश्यें दिसांदों एक्वीगतर के निफिदेस्ट को investigator उसको इससे ज्यादा कुछ फरक ने पड़ता है यहां से उसको ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलती है पर यहां से प्रेशर रेफर कर सकता है टेंपरिचर करोजन अलाउंस अगरे और जाइंट इपिसेंसी अगरे यह फैब्रिकेशन से आपको पता लगता है तो इंजिने इसके लिए डिजाइन डाटा और टेकनिकल डिटेस काफी ज़रूरी होता है इसलिए फैब्रिकेशन ड्राइंग में डियाना ज़रूरी है ताकि बाकी लोगों को भी उसका बेसिक डिजाइन के परामिटर्स पता चल सके तो एक हमने एक रेफरेंस के लिए डिजाइन परस है यहाँ पर तीन कॉलम बने वे एक वेसल और अगर आपका जैकेट यह लिंपेट वला वेसल नहीं है तो आप सिर्फ वेसल का कॉलम रहेगा यहाँ पर नेक्स्ट कॉलम नहीं रहेगा तो जनरलाइज फार्माट यह इसलिए हमने दोनों इंक्लूड किया है कि आपको पतार है और बहुत से लोग जनरलाइज यही फार्माट रखते हैं और अगर यह लिंपेट और जैकेट नहीं रहा तो यहाँ पर कुछ डैस करकर दिख जाते हैं और एक की में राइमिशन लिखते है ताकि पतार जले कि यह इसमें इंक्लूड नहीं है अगर है तो आप दो जैसे इसमें सेक्शन एट डिविजन वन अगर आपका ड्रोइंग इस कोड को फॉलो करके बनाया गया तो आपका यहाँ पर डिजाइन डाटा में डिजाइन कोड देना हुआ जरू रहता कि आप भी जब फैब्रिकेट करें तो उस कोड को ही रेफर करके जब भी आपको को इसी कोड में रेफर करें अगर दिजाइन को बनाया तो आपको फैब्रिकेट करते हो कि डिजाइन वन के ही रूल्स और जंडर रिक्वार्मन फुल्फिल करने होंगी इसलिए आपको यह देखना ज़रू है कौन से कोड से बना हुआ है उसे पता ही होता है इसकी सब्सक्राइब्र करना चाहिए इसलिए आप डिजाइन कोड का यह बनी है नेक्स्ट हे डिजाइन प्रेश्र से सब्पच्र । भो ईसका तो यह उसकता है 100 review यहां पर दे सकते हैं जो भी है जो भी प्रेस्ट से यहां पर लिखा तो ऐसा को नहीं है आप लगो टेन केजी पर सेंटीमीटर स्वेर ऐसा जो भी है वह अलग यह यह साफ से लिख सकते हैं कौंशीयुनिट्स में अपने डिजञाइड डाटा दिया है उसी साफ से एक युणिट मेंटें करें एक क्शेकरoritक है ऐसा किया कुछ नहीं इए कंवरजिन कर सकते हैं कर सकते हैं आप बैसिकली डिजाइन डाटा दिया हुआ रहता है वहाँ पर उसके आगए लिखा हुदा है कौन सी उनिट में वहाँ पर है बैसल ने करना दिया लिखा सकते हैं तो अलग है अलग तरी लीखा अलग होता है इसले अलग-छी ने ने इसका डिजाइन टेंपरिचर बीचार कि इतना है वह है 300 degree centigrade जो भी है डिजाइन का डाक्टा में डिजाइन ते हम प्रेशर की अधिया होते हैं इसका नेश्ट इसका वर्किंग प्रेशर एक्चुली यह इक्विपमेंट किने वर्क करने वाला है वह यह हापी दिया प्रेशर हैं कि जो डिजाइन प्रेशर है थोड़ा प्रिज़ाइन से ज्यादा लेए जाता है डिजाइन करनी के लिए हम डिजाइन से रहे होने के लिए हम डिजाइन प्रयाइंट्र थोड़े वर्किंग से रहें नेक्स्ट इसका को रूझन आलाउंस यानि इस जो हम प्लेट यूश कीया है tür जेर इंक्लूइड किया गया उसी साब से और सम्हें उसकी को रॉआ रहता कि आपको बता दे रहा हूं ब्रक्षा से आप भी लिजन के पर से किंचे एक्ट करना है नेक्से में कौन कौन से फ्लिविड हेंडल होने कुछ वेशब के इंसेट इसके इनक्ष कोन वने को है यार पार्ट से मेजर पार्ट से शेयल और डिशेंद होते हैं इसलिए तो स्वेयल डिशेंट की ज्रुन इफिसेंट्थ देना जरुआ है ज्रूएंट इफिसेंट्स अगर सिम्लेस बोलते हैं अगर 0.8, 0.75 इससे दिया रहा तो अलग अलग है क्योंकि जॉएंट इप्रिसेंसी हम रेफर करके हमें पता लग सकता है कि यह ड्राइंग को आर्टी रिक्वार्मेंट है या नहीं अगर यह पॉइन्द सेवंद नहीं है तो आर्टी के रिकवार्मेंट नहीं है अगर यह सते पॉइंट फाइव है तो सपॉर्ट रेडियोग्राफिक क्या है जो भी है यहां पर वह यह से प्रण नहीं है अगर 1 है तो फूल आर्टी लेना जरूरी है इसी तरह से यह जोई टीपिसेंस से हमें प्रदा लगता है इसा आर्टी रिक्वार्मिंट कहा रहेगा और हमें आर्टी क्या कर रहे हैं वो यहां से प्रदा इसलिए यह सब डाटा हरी के लिए इक्वाली इंपॉर्टन है ऐसा नहीं कि बाकी लोग इसको रहें पर हर इसी को यूज की साफ से डाटा रहेफर किया जाता है इस इसलिए जूइंट इपिसेंसी जो शेल और डिशेंट का वो दिया होता है ताकि हमें उससे पता दल सकी इसका आर्टी रिक्वार्मिंट क्या है वह अलग दिया है को दे देते है ताकि यूजरऄार सके बेशिक मोटो यह होता है ऑस ड्र र करने वाले को इस ड्राइंग के बारे में सारा जान सके और आसानी सब चीज़ा जान सके इसलिए प्रापर इंफौरमिशन वाहफे देंना ओने cm2 कि यह अन्सान को इस और प्रॉइश को रेफर हमे अगर को कोई इंसक्ट करने वाला तो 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 उसका नाम यह यह फिशे कभी जो अधुशन आथॉरेटी इंस्पेक्शन आथॉराइजिंसक्षीं वह इसका यहाँ पर टीटेलिंग देया रहते हैं बज्वेशिक Pan Am तो internally quality प्रसंद रहेगा अगर external agency है तो याद उसका नाम रहेगा और आपको वहाँ से पता लग जाएगा कि यह एक्चुली inspect work करना बेसिक जो requirement है तो design data में इतने parameters होना बहुत ज़रूर है इतने refers normally हर drawings में होते हैं और design data हर drawings में देना ज़रूर है ता कि बाकी लोगों को भी इसके technical details और technical aspects पता चल सके इसलिए design data और technical details हर ड्राइंग में right side के top में दिया होता है basically हम यह इस design data के बारे में यहां पर प्राइब नेक्स्ट परामेटर दिखते हैं drawing bill of material मैंने यहां पर लिया हुआ है actually हम bill of material के लिए एक अलग से वीडियो बनाने वाले bill of material कैसे बनाते हैं पर इस section में drawing के aspects to bill of material क्या होता है वही देखने वाले पर यह कैसे बनाते हैं यह हम नहीं देख रहे नॉर्मली यह मैंने एक reference के लिए यहां पर कुछ दाल दिया है तो यह दिया रहेगा या तो अगर इंचार्ट साइड में बना है तो ड्राइंग नेम प्लेट के उपर विल आप मट्रेल का मेजर पार्ट है और सबसे इंपॉर्टन है विल आप मट्रेशन ड्राइंग में होना ज़रूरी ही है ताकि जो फैबिकिस्ट में काम करने वाला इसको यह पुर्लेशन यहा तो है इसका सीरेल नंबर और अड़ेंटिफाई नंबर होता है जो जो ट्राइंग में हर चीज को एक नंबर से अड़ेंटिपाई की आता है वो नंबर का रिलेशन्स यहा रहा था यानि कि अगर वहां पे शेल्ट बना हुआ है ड्राइंग्स ऐसा है यह अगर पर्टिकुल एक जंदल वेसल है तो इसको अगर हमने वन दिया है यह टू है इस तरह से डीटिलिंग बना रहता है और इस वन का रेफरेंस यहां होता है यह वन है यहां पर वन हम रेफर करेंगे यह वन क्या है हमको यहां पता लगते हैं यह वन है शेल्ट इसका कॉंटिटी कितना बनाना है फैब्रिकेशन में और इसका क्या साइज से फैब्रिकेट करना है इसका इमोसी क्या है और इसका कोई रिमार्ग है क्या हो यानि विलोग में बेसिकली इसका सीरियल नंबर और इसका डिस्क्रिप्शन, कॉंटिटी, रॉ साइज, इसका मट्रियल आप कांस्ट्रक्शन, MOC, और रिमान, यह इतने कॉलंग्स बील आप मट्रियल में होना ज़रूरी है, सबसे पहले में एक्स्पेंगर करका बता तो अगर देसे यह एक्जांपल मैंने बता है, इसको वन न और इस शेल बना लेकली का प्लेट साइज या अपर 25912005 तीकनेस का, यह यहां से हमें इसका साइज मिलता है, और इस साइज से हम इस शेल को फैब्रिकेट करता है, और next इसका मट्रियल हम यूज करने वाले प्लेट का उसका मट्रियल का ग्रेड यह होना जाए, यह से 240 ग इस टिटूरियल का जहाँ हमने कोर्स और स्टैंडर्स का ओवर्यू दिया है, वहाँ पर section 2 में क्या detailing होता है, वह आप पास से जा सकते है, तो section 2 के साथ इस होटेल को नाम दिया है, यह से 240 ग्रेड के साथ से, और इमार्क अगर कुछ हो तो यहाँ पर दियार, चली नार्मल आपको इस टू किया जाता है और यह पर side अलग हो जाती है, तो आपको एक cross-querify करना होता है, कि यह 1 क्या चीज है, size पता लग जाता है, यहाँ से आपको ड्राइंग से एक पार्ट साब लेते जाएगे, तो 1 क्या है, तो आपको इस तरह से आप automatically drawing study करने जाएगे, जब आपको automatically यह सारे चीजे पता लग जाएगे, क्या है, कौन सी चीज कहाँ पर है, उसके dimensions क्या है, अगर आप below material generate करना सिख गए, और below material refer करना सिख गए, तो आप समझ लोग का 90% आप drawing study करना सिख गए, अगर आपको below material समझता है, आप below material बना सकते हो, और below material से आप detailing, अगर fabrication म दूढ सकते हो, तो आप समझ लीजी कि आपको 90% drawing समझ में आता है, और आप 90% drawing refer कर सकते हो, तो सबसे important major parameter जो होता है, पील of material ही होता है, इसी तरह next component है, मैं ज्यादा इस नहीं करूँगा, पर कुछ चीजा आपको next जैसे 2 है, यह decent है, तो यह आपर दिया रहेगा, decent blank इसलि इस circle का diameter, quantity 2 के लिए है, यह top में लगना आपको bottom में लगना आपको, अगर दो पार्ट में बना है, तो दो quantity रहेगा, वसे single part में तो one, decent का 2 दिया है, ताकि एक top के लिए हो, अगर इस different size के रहेगा, और different thickness के रहेगा, तो यह अलग मार्क से दिया रहेगा, जैसी इसको 3 दि identify marker दिया रहता है, उसी से इसका size है, quantity 2, इसका size, nominal thickness और actual thickness यह आपे दिया रहता है, nominal thickness और minimum thickness कितना है, minimum thickness से कम कम plate नहीं use कर सकते, nominal thickness का plate हम use कर सकते, उसी का MOC दिया रहेगा, हर चीज के यह तीन चीज हमने ज़री हो, raw size, उसका identification mark, उसका नाम, उसका quantity, उसका size, उसका MOC, यह फावी चीज़े यहाँ के below of material में सबसे ज़रूरी होते हैं, और remark अगर कोई है, तो remark भी यहाँ तो होता है, इस तरह देखो यह next, आप जब drawing refer करेगे, जब हम below of material बनाते जाएंगे, तो यह सब चीज़े आप automatically steady करने लग जाओगे, और below of material से हमें, drawings के हर एक parts का हर एक ची प्लेट में below of material से important parts है, इसके लिए हम special video भी बनाएंगे below of material कैसे बनाते हैं, वह उस प्लक बनाएंगे, जब हम detailing सीख के, जब हम particular weight बगर calculate करने, size यहाँ गरे desire करने लग जाएंगे, तब हम यहाँ पर below of material बनाते है, और यहाँ और column होता है weight का, रहाद चीज़ का weight भी में particular equipment का weight भी दिया रहता है, नीचे column करके, होता है नहीं होता है, ज़रूरी नहीं होना ही चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता है, कुछ drawings में कुछ drawings में नहीं होता है, पर below of material में भी एक column weight का भी हो, तो weight भी होता है, जब हम below of material बनाएंगे, तो हम weight के साथ का chart देखेंगे, यह आपको understanding के लिए यह लिया है, इसलिए इसमें ज़्यादा detailing में नहीं होता है, जैसे एक nozzle है, यहाँ पर इसका identify some weight यह है, side class, light class, कोई एक nozzle है, pad type है, जो भी है, यह दूसरा nozzle है, यहाँ पर दिया नहीं है, इसलिए nozzle की detailing ऐसे रहते है, इसका side इसका इसका है, और इसका identify and at, इस nozzle का जो number है, यहाँ पर remarkmen डाला है, तापको आपको आसानी से, वह आपसे धून सको, इसलिए, तो यानि below of materials है हम क्या करते है, हर parts का reference है, below of material में मिलेंगा, उसके बार में detailing है हम है, dimensions हमें drawing से मिलेंगी, और उस related parameters है, वह यहाँ से मिलेंगा, उसका नाम का, raw sizes का, MOC वेगर, below of material में इसलिए, below of material में major important parts है, तो इसलिए below of material के बारे में, चादा आपको आना चाहिए, below of material आपको जनरेट करता है, आना चाहिए, below of material आपको refer करता है, इसलिए, फैब्रिकिसन drawing study में below of material एक major component है, below of material सबको आना ही चाहिए, below of material आपको generate और refer करता है, आना ही चाहिए, यह basic requirement है, और अगर आपको below of material आता है, तो आप समय लिए, आपको 90% drawing study करना और refer करना आ जाता है, तो लिए next part हम देखते है, drawings में, drawing nozzle status, drawings का एक nozzle status बना होता है, nozzle status जो हर drawing में होना जोरूरी है, पेशे वसिल का इसके right corner से थोड़ा सा अंदर दिया रहता है, ताकि उस side में orderly, below of material आपको अगर आपको वहार detail जगे है, वहार रहता है, तो उसके side में drawing का nozzle status बना रहता है, nozzle status में actually क्या है, nozzle का marking, यानि उस nozzle को क्या mark दिया है, वो, उसका service, यानि उस nozzle किस चीज़ के लिए है, उसका service, इस इसके बार nozzle जो particular एक pipe होता है ऐसा, और उसको एक plant जोड़ को बनाता है, इस component को बोलते है nozzle, actually जब हम आगे detailing देखेंगे, next video जब हम nozles के बारह में detailing पढ़ेंगे, तब हमें पता लागेगा यह क्या होता है, अब आप consider के pipe को एक plant जोड़ आता है, इसको बोलते है nozzle, अब इ इस plant जो लगी इसको, इसका type क्या है, तो यह है, यह प्लांग को इसलिए, plant का size गी 150 होता है, शिर्फ यह schedule है pipe के लिए होता है, यह type plan के लिए होता है, यह plant 150 NB, यहाँ पर दिया रही है NB में है, यहाँ पर दिया रही size किसमें NB है, यहाँ और यह 150 NB है, 50 TNS इसका schedule है, इ प्रोजेक्शन इस नोजल का प्रोजेक्शन यहने इस वेसल से कितना बाहर है इसका प्रोजेक्शन, यह पर यह नॉर्मली 150 एक स्टैंडर्ड है, पर इस से ज्यादा भी रहता है, पर minimum 150 लोग रखते है, एक easy accessible के लिए, और remark है, कोई remark अगर कुछ है, hold और जो भी है, और remark में, एक remark को problem भी इसलिए होता है, ताकि आपको कुछ भी comment हो, तो यहाँ पर remark में डाल सका है, तो इसलिए से नोजल, जितने भी नोजल होते है, उनका हर एक को अलग-अलग identifier mark होता है, नोजल mark, N1, N2, N3, N4, इस तरह से marking दिये जाते है, ताकि आपको पता लग सेगा, उत इसलिए 40 NB का pipe है, अब यह deep pipe दिया है, तो इसमें 40 slash 25 दिया है एने, 40 pipe के अंदर एक और 25 NB का pipe, इसलिए ऐसे 2 साइज दिये, तो आप यहाँ पर confusion मत क्यों जिए, कि ऐसे slash क्यों दिया हुआ, तो इसका मतलब 40 NB के pipe के अंदर और एक pipe गया गया है, 25, जब आप इसके detailing दे पाइप लेंगे, तो 150 NB का pipe हमें लेना है, 10 schedule का, यह होगा तो इसमेरे pipe के लिए detailing, और plan के लिए detailing हो जाएगा, 150 NB के plan, SORF type, 150 class, यह होगा, plan guard, specification, आपकी specification से plan जो पाइप पाता है, इसलिए उसका specification यहाँ अदर और इसका projection है 150 M है, याँ इस बेसल से यह 150 M है बाहर है, प प्राइंग से पता लाग जाता है, यह बाहर है, तो नॉजल सेटूस में बेसिकली यह इतने चीज़े होने ज़रूरी है, इसके अलावा भी कुछ हो रहे है, तो और भी detailing आप इससे ज़्यादा कर सकते हैं, तो रहता है पर यह basic इतने चीज़े नॉजल सेटूस में होते है यह कई पैट टाइप इसलिए लिखा है कि यह पैट टाइप है, यानि कि यह पाइप और नॉजल से नहीं बनावा है, यह directly फ्लैंज उदर वेल्ड कीए वेसल के साथ इसलिए पैट टाइप भी आवा है, तो यह यहाँ पर इसका रिमार्क में भी देते हैं, या तो यहाँ इस evacuous में होना चाहिए, जब भी आप drawing referring character, neural schedule schedule में देखी कि इतनी चीज़े minimum होना चाहिए, इतना से ही nozels का actual data हमें पता चल सकता है, इसलिए यह nozels बना रहा है, तो यहाँ से हम nozels के बारे में जान सकता है, यह अव ground values को फुरे drawings के पता लग जयाता है, यह उतना सही था पर स्पेस्टिकिकिशन वहाँ न हुँ होता है। इसलिए अलग से बनाया होता है। वहापे उसका साइज द्या होता है। वहां पिला पॉटल में दिया हुआं, पर डीटेलिंग के लिए सान्तिकिशन रहे है। अधिक पर होना जरूरी होता है। एसा information है जो हम actually drawing में दे नहीं सकते हैं यानि drawing में incorporate नहीं कर सकते हैं जैसे notes जैसे भी जैसे all external dimensions are in mm unless otherwise state यानि यह notes इसलिए देने चाते हैं कि हम drawings हर देगे पर mm तो लिखेंगे नहीं एसा है जब हम drawing में बना रहे हैं तो एसा तो ही हर डामिशन सा अर mm लिखता जाया तो वह काफी tedious और drawing का भी confusion होगी तो इसलिए कुछ ऐसे notes होते हैं जो हम notes में refer कर देते और वह particular पूरी drawings को related होते है जैसे अगर आप में नोट्स में देखें तो नोट्स के लिखा होता है उसके नीचे कुछ notes लिखे होता है क्या नोट्स यह drawings को applicable है तो अगर जैसे में एक example लिए नहीं को पहले सबसे पहले बोलो तो यह इस तरह का charts बना होता है हर ड्राइंग में नोट्स का charts होता है और यह आपको रेफर करना जोड़ी है हर नोट्स को एक बार readable कर लेना चाहिए तकि आपको ड्राइंग fabrication करते हो कोई करना आए और आपको सारी बाते होता है सबसे पहला है यह और एक्स्टर्नल और एक्स्टर्नल डाइमिशन्स सारे डाइमिशन्स है वह में है अगर अलावा कोई डाइमिशन्स स्टैंडर्ड यूज किया गया तो वहाँ पर पर्टिकुलरी मेंशन रहेगा कि यह इंच का साइज है अगर वहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है तो आप यह रेपर कर सकते हो साइज में में है यानि पर्टिकुलरी अगर एक शेल्स ले लिया और यहाँ पर इसका आईडी दिया रहेगा डार की वन बन जूरो जूरो लिखाए तो इसका मतलब यह में में है अगर यह में के अलावा कोई हो रहे तो आप सारे नहीं होते है ऑंपने हर्येक को पढ़ना जरूरूए है तुसी से आपको पता लगते हैं उसकी कुछ पार्स कुछ इंपर्टन कीजे नोड्स में रिफर किये रहे हैं आप प्रिंसिपल सेंटर लाइन से स्टेडल होना चाहिए इसे आपका यह वेसल है तो इसका प्रिंसिपल सेंटर लाइन यह हो गया है अगर टॉप यू में देखे तो यह आप ले न सेनल लाइन इसका प्रिंसिपल अब्रिंस करें के लिए यह इसले को दो फिल्स फ्रिंसिप्ल सेंटर लाइन दो है न इसकते हैं उसके अगर लिए इसे मैच नहीं होना चाहिए इसका अगर टॉप यह ऐसा है तो इसके जो छोल से इस चारो में निया ना जैए है यह होल इस चारो चैन्टर लाइन को उपसेट रहना जी यह यह बेसिकली इसका straddle का मतलब है यानि कि जो प्रिंसिपल सेंटर लाइन से एक फोर इस टाइम विशन पे आपको कोई भी होल इस लाइन पे नहीं आना चाहिए इसको कट नहीं करना चाहिए इसको अपसेट ही सारे होल्स आने चाहिए इससारा से एक नोट से अगर पत्यास एन पी से कोई नोगे स्ट्प्रोइड करना है है तो यह साली डियुज ओना चाहिए और और को विशाल भी इससारा नहिए यह किने हुए अगर 18B से कम है तो solid होना चाहिए अगर है यह हर एक ड्राइंग में अलग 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 होता है इसलिए आपने नोट से एक बाद पढ़ना जूरू है ताकि आपको पता चल सके तो यह ड्राइंग के क्या-क्या क्लिए सब्सक्राइं होगा तो बाकि कुछ चीज़े जो हम ड्राइंग करना नहीं नहीं रिखा सकती है क्या सकती है तो इस तरह से नोट से तो बेशिकली ड्राइंग का नोट पढ़ना भी हर विपेडिर और हैंज इंजिनेर को एक वर आप ड्राइंग साड़ी कर रहें और आपने notes study करना भी बहुत ज़रूरी है important है इसलिए drawing notes रेपर करना ही चाहिए और drawing notes आपने publication शुरू करने से पले हर एक drawing notes को एक बारकी से पढ़ना ज़रूरी है Next is drawings view. Drawings view में क्या है? Drawings में actually बहुत सारे views होते हैं बहुत सारे नहीं नार्मली कोई अगर प्रेशे रशे का drawing है तो नार्मली elevation और plant view ही जादा होते हैं अगर कभी कभी कोई sectional view होता है कुछ detailing अगर हमें करना है कुछ section cut करके दिखाते हैं तो बेसिक अगर drawings में आकर हम देखे रहे तो चार नार्मली इंपोर्टन डियर रहते हैं चार व्यू में आते हैं सबसे पहले elevation view और front view जिसे अगर में यह drawing देपर पर तो यह होगा इसका elevation view plan view और top view यानि यह हो गया इसका top view और plan view side view और sectional view ऐसा जरूरी नहीं हर ड्रॉइंग में सारी views ही होंगे हर ड्रॉइंग्स क्या है हर ड्रॉइंग्स में जितनी views की जरूरी है उतने ही views दिखा रहे जैसे कि यह drawing के अगर पर देखे जाएंगे तो इसमें सिर्फ एक elevation view और plan view की ही जरूरत है इसलिए दो यह दिखाया है अगर इसमें कुछ sectional या से section का यह internal detail दिखाना है तो यह पर sectional view यह अलग से भी पता सकता है तो sectional view भी ड्रॉइंग्स में होते हैं कोई इसमें side view की ज़रूरत नहीं हो देखी कि यह already round है तो side view की ज़रूरत नहीं पर हो इसलिए अगर आप यह horizontal tank देखोगे यह वाला तो इसमें side view यह आज से रेफर किया हुआ है यह दिया हुआ है ताकि आपको पता दो कि इस side से अगर देखोगे तो side में कैसा दिखेगा इस ञखेए वाल आइवेंट यह दो के सब्सक् tem कर तो इसलिए आपको एक और ट्राइंचंटर त्यंक आइगा कि आपको elevation view और side view पता लग सके और एक वर्टिकल टेंग का दिया था कि आपको top view और plan view और elevation view पता चल सके तो इस दरा से views ड्राइंग में होता है हमें हर views में कुछ details मिलता है कुछ views में जैसे कि अगर आप देखो के तो यहां पे कुछ आपको detail मिलेगा कुछ top view में मिलेगा तो इसलिए आपको पर्टिकुलर शेल का कुछ size लेना है तो आप यहां से मिल जाएगा यहां से मिल जाएगा यहां पी दिया रहता है पर्टिकुलर डाटा नहीं मिल रहा है तो उसका कोई डाटा आपको top view में मिलेगा तो इसी तरह से आपको half views करते आने चाहिए views refer करते आने चाहिए जब आप views refer करने लगेगे तो आप एक एक चीज़ को लेकि जब आप चीज़े धुंड़ोगे तो आपको आपको ड्राइंग के views study करके आने लग जाएंगे जिसक में आप एक एक जामपल के लिए बता दूँ जैसे अगर यहां पर आईडी ना दिया हो तो इसका अगर आपको लेंद लेना है तो यहां से और डाइमेटर लेना है तो यहां से ताप यू से यानि आप यू और यू इस अपनी से ख सब करके हमें हमें ऐसा कहलेंचन दादेिशू के रिभ करके हमें अलीग बीवेशन के जाएंटर खरते को को यहें ऐसरी है सबी व्यूज के कॉंबिनेशन करके हमें एक पर्टिकुलर डाइमेशन वहां से मिल जाती है तो यह व्यूज पी ड्राइंग में बहुत इंपोर्टन है तो ड्राइंग के व्यूज इसको में डिटेलिंग कि पापको कैसे है नेक्सट है ड्राइंग में के हैं हर की शुरूबवाते हैँ इक रेफररंस के साथ है अगर नहीं है तो आपको खुद को मान के चलना पड़ेगा कि एक कोई रेफरेंस डिसाइड करना पड़ेगा और फोई से रेफरेंस जा सकते हैं ताकि आपको जो एक्विपमेड है परफेक्ट बने इसलिए ड्राइंग में ड्यामिशन रेफरेंस जरूरी होता है बहुत सारी लोग है जो इस पार पता नहीं है कि ड्राइंग्ट बहुता क्या है इक अलग चीज है और यह हो जी से मैं आपको समझा देता हूं अचली होता चाहिए तो यहाँ पर दिखा रहेगा रेफरांस लाइंड अगर आप इसको रेफरांस लाइंड तो यहाँ यहाँ पर से भिस्जी हो गिस इसकी बोटम तक का मेजर करेंवे यहाँ सारे रेफरांस पर इसका दिखाना तो यहाँ को दिखाना तो यहीं से लाइंक के जाए जाएंगी देखेंगे यहाँ निज्ट है तक पहरा मध्युक्त है इस तरह से होता है बहुत सारे लोग के डायमिशन्स जो है प्रेशर उसल में 10 लाइन जो डिशन का 10 लाइन है उदर लिया रहता है रहता है रहता है यह तो कुछ लोग है या तो आप यहां से ले सकते हैं या नि किसी एक पॉइंट को फिक्स किया रहता है वेसल में या तो य ज़रूरी यह है कि reference line आप equipment पर ही ले ताकि आपको equipment परफेक्ट बन सके ताकि जो आपको changes और सारे इस ही dimension से calculate किये जाए इन्हें बाकी सारी dimension जो dimensional देने वाले हो इस ही line के reference according to अगर इसका size जाना है तो starting यहीं से करने हो और यहीं देनी next और सकते यहां से दे परकि शुरुवात यहां से जोरूरी reference lines भी बहुत important है तो आपको जब भी आप fabrication ड्राइचें करें और fabrication को रेफर करें तो सबसे पहले आपने ड्राइच में अगर में कर दोड़ना है तो सबसे पहले आपको reference सारे मेंå जोड़ाइब तो इसा कंट एपर करते है तो जाए एक मीटर इसा होता है यहासी इतना टॉल रिक्वार्मेंट एक मीटर तो आप प्या करोगे समझ लो आपसे चेल को डॉल5 वनाया है है वे फद सूपata all the topos डैटरी ही ठील सब्सकेलिए हैत। थो तोतल इत ना इंबर राणा मीटर राण चाहिए जाने कि इस प्रेप्रांस से इसका लाइस्ट पॉइंट एक मिटर आना चाहिए आप यहां से थोड़े बड़ टाइमेशन वहरी हुँ तो चलेगा पर यह आपका डामेशन वन लाइन से ही आना चाहिए और आप पूरा इस तीनों को जोड़ दोगे तो आपको इस डिशेंड को और इस प्लाइट बॉटम को जोड़ दोगे तो आपका टाइम इसका बॉटम इस रेपरांस लाइन से वन मीटर ही आना जाए इसी तरह से अलग अलग होता है एक पर्टिकुलर एक ड्राइंग में रेपरांस लाइन एक ही हो रही है जैसे बहुत सारे डिशेंट के टैन लाइन कोई रेपरांस लाइन से देते में और यहां पर रेपरांस लेना ना सही नहीं तो equipment में descents यह major part है आप यहां से reference लोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा इसा नहीं reference कही से भी ले सकते हैं आप इसा उतनी यही से लेना जी पर major part से आप reference ले ता कि आपको आपका IQ में भी perfect size में मिले और आपको वही से आप सारे dimensions रेफर कर सकते हैं और जो ट्राफनर है उसका भी basic motto यहीं रेता है कि वह सारे dimensions reference line के according ही दे ताकि ड्राइंग रीड कर रहा है जो ड्राइंग समझ रहा है उसको भी आसानी हो पढ़ने में और globalization होता है नहीं कि ऐसा नही इस तरह से और एक अलग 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 dimensions दिया रहता है आपको रहा ना है और dimensional detail कैसे दिया जाते हैं वो इस बारे में आपको पता है तो dimensional ही भी बहुत important है next time part लेकिने drawing part detailing जब आपको पता चलके आपने reference पता लगे आपको drawing part detailing क्या हो थी वह जेस्ट मैंने एक drawings यहा पे लिया है बेसिकली आगे भी लिया है बहुत जगे पर यह drawing मैंने यूज किया हुआ है पर आप वहां से में जिस्ट आपको part detailing होता क्या है क्या है यह जो आपको एक overview देता हूं आगे पर देने वाल यह एक drawings है हमारी एक particular sheet में बनी हुए तो part detailing यहने क्या है तो हो यह जैसे यह views है इसके major parts यह दो है अग इस parts में लगने यह खुआ है हर एक part detailing यहा दिया हुआ है मैंást जो सब studio स्यावान है इसका वेल्डिंग डिपेल इधर दिया हुआ है इसके नोजन का डिटेल लिग आप तो इस तरह के हर एक पॉण्वकनेंट ही जो ज़िजएब अलग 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 जगह पर जो वाते Jupiter अगर यही पर इसका सारे detailing बनाने लगे तो यह drawing काफी complicated हो जाए इसलिए इस complications को avoid करने के लिए जो major part से वहाँ पर highlight किया रहता है कि इस detailing को number दिया रहता है complicated ना बने simple बने इसलिए part detailing किया जाता है जैसे मैं आपको पता है लेक्स के लिए यहाँ पर मैंनोल के लिए यहाँ नौजल के लिए इसलिए जितने भी कुप में लगे लग के लिए यहाँ पर पार्ट की detailing अलग-अलग की जाती ताप यह आपको drawing reading करने में आसानी हो आपको dimensions find out करने में आसानी हो इसलिए इसका detailing कर जाता है कभी-ख़ी ऐसा भी सिचुछन आता है यह एक ही sheet में पुरा बनाया है और readable रहता है इसलिए इसने एक ही में इसका detailing भी करते हैं कभी-कभी क्या होता है पार detailing is separate sheets में भी बनाए होते हैं कभी-कभी क्या होता है main major drawings basic sheet में one-of-one में होता है अगर 10 sheet का drawing है तो 2 of 10 में एक part का detailing बना रहेगा, 3 में 3 of 10 में एक करेगा अगर बड़ा ड्राइंग से अगर यह इसमें भी कॉंप्लिकेशन समझने में डिक्कत होती है तो आप एक सेपरेट शीट में डिटेंग कर सकते हो और उनका रेफर नैनी डिटेंग में बता सकते हो। तो इसी तरह से डिटेंग आपको देनी हैं, आपको हर पार्ट के डिटेंग करना ताकि ड्राइंड अंडेश्टेंड आपको एजी हो, कम्बलिकेट नहों हो, समध्या वर इको रिडेबल हो और दिखाना और इस तरह से इसको बहुत है पार्ट डिटेरिक नेक्स्ट नौजल ओरेंटेशन में अचली क्या है नौजल ओरेंटेशन एक अलग पार्ट है पर यह आपको नौजल ओरेंटेशन हर ड्रॉइंग में रहता है अगर आप पेशल वेचल फैबरिकेट कर रहे तो ओरेंटेशन एक मेज़र पार्ट हो जाता है नौजल ओरेंटेशन आपको समझना वर्ज रहे तो नौज़ ओरेंटेशन बैसिकली एक ट्लाण भी होता है यानि की टॉप यूज बेस्टेटर की नौज़ ओरेंटेशन हो कि इसमें बेसिकली चार डिग्रीस फ्सक्षब कर में आपको अग-ड्रो में ऐसे इस इस त्रका हो हमाइत कर दूड़ेश्जर शां नीचा फिसलो श्राइट करने वे दूबलेगा पर आपको बसका अग-ड्रकार साहीज सभाग तो आपको बसक्तार यहांनि तो इस AW्रेंट के यह एक्लिवेंट करें तो इसमें कहें चार डामिशन होना जो भी और इसका रोटेशन भी इंपोर्टन्ट है यह clockwise rotations है और anti-clockwise अगर आपका यह और अपने गलत है आपके अकॉर्डिंट तो आपकी जो नोजल से वह दूसरी साट चले जाएंगे इसलिए प्लांट विव जो हमने देखा था लास्ट लेक्चेर में आपने देखा था हैं एकई में यहाई जाने वाला और अपनाते हो कि इस नोजलान को इसलिए ऑस नोजल इस साइड में बना इताया है मेड़ को प्लांड चाहिए ऊसलिए अपर नोजल को एस डिरेक्चिन में था होता है तै कि नोजल करें only से rupees यह जरूरू है ऐसा नहीं इस नोजल का ज़रूरी इस साइड में था और यह आ गया इस डिग्री में ऐसा नहीं होना चाहिए इसलिए पार नोजल ओरेंटेशन एक फिक्स एक्यूमेंट लेयाओट और प्लांट लेयाओट के इसाफ से फिक्स होता है वह उसी से अकॉर्डिंग इसके नोजल कोनी से डिगरी पर यहां पर बाता है और इस चाइड़ से ऋनके डिघरी पता लग आपको अब इसमें इसका मार्कि मौ भी नि हो यह ही साइड में मिल जाते है तो यहांको साइड rend on top बांट बहुता है ताकि आपको जो रीडर है तो प्रब्रिकेशन ड्राइंग समझने वाला है उसको समझ से कि यह नोजल एक्षिल है का यहाँ पर बॉटम लिखना जोरू है कि इस तरह से हर एक चीज का हर एक विप्मिन का जो और इंपॉर्टन है इसके बाद जिरो नाइंटी वनेटी की डिरेक्शन में वह इंपॉर्टन है इसके बाद नोजल का मार्किंग और जो टॉप क्या होते हैं उनके लिए इसका पीसीडी है जो आर हंडड है इसका यह लोकेशन यानि अंगुलर लोकेशन आपको एलिवेशन तो जो साइड वाली नोजल से उसका एलिवेशन फ्यूर से तो आपको उसका हाइड मिल जाएगा पर जो टॉप डीश के पर टॉप है बॉटम में लगे उसके लिए आपको ड 815 है इस तरह से हर एक नोजल का अलग-अलग आर हो सकता है जैसे कि यह जो आर एच्छे स्वाल है इस पर यह नोजल भी है यह है इसे बहुत सारे नोजल अगर आप डिप्रेंट अभी यह वीसी आर पर है यह नोजल अलग-अलग आर पर है तो इसका अलग आर यानि जितने और पर हर एक का और यानि इसका पीश्यों का सेंटर राइन देना जरूरी है इस . इसके अंगूलर डेगरी इसके मार्किंग्स का इसका対で का रोटेशन यह सब इसमें इंपोर्टन है और यह सब आपको स्टेडी करते आना चाहिए और यह आपको समझ में आना चाहिए तो यही नोजल ओरीटेशन के बारे में हमने याद और दिया आप जब पर्टिकुलर ड्राइंग खुद से स्टेडी करना चाले करें तो आपने कोई इंजिनेर को अगर नोजल ओरीटेशन समझ में आ गया तो इसमें कभी कभी ऐसा भी होता है अगर आप यह टॉप के सब्सक्राइब लेकर दिया नहीं है तो आप कंसिडर करेंगे कि यह टॉप्यू ही वहता है अगर आप इसी को अगर मार्किंग और बॉटम में से चेक करें तो आपको यह टेकना पड़ेगा इसका रोटेशन चेंज हो जाता है बॉटम में अलग से इसलिए जब आप प्रैक्टिकली जब फैप्रिकेशन करते जाओ तो आपको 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 पता लगेगा यह नोज इसका मार्किंग पता लगे हैं किशें का नेक्स्ट मेजर डीटेलिंग पार्ट होता है यह दा रॉंग इंचली करें बूटम में कोहिन रिटेलिंग चाहि कर देंग देगन कि युज भी होने वाले होता है तो इस तरह से विट्श बते विल्डिंग जिसे कुछ इंपल कर इस वेल्डिंग W1 इस वेल्डिंग में क्या है इसने shell to shell का joint का welding details दिया हुआ है और shell to descend का दिया हुआ है और descend to descend जो भी है यह इस इस particular drawing details से हमें इसे लिखा भी वारे कि तिपिकली search sim and long sim weld detail यानि अगर हम search sim यानि long sim drawing का long sim और search sim weld करना है तो हमें drawing welding detail follow करना है यानि इस welding detail के साफ से उसके edges preparation करना है और इसी के साफ से welding हमें करना है 70 degree welding angle है 1.5 रूपेस है 1.5 रूट रूट डेप्थ है रूट के आप 1.5 mm है तो इस तरह से welding details यह पर्टिकुलर है जब हम shells और descend का रेफर करना है तो यह welding detail रेफर करना है जब share to descend अलग साइज का है तो हमें share to descend का welding detail यह रेफर करना है यानि जब हम पर्टिकुलर जो चीज welding करना जा रहे है तो उस तरफ से उसकी welding detail रेफर करना है यह ऐसे चर्सीं में लॉंख्ण सींग का welding detail दिया है यह शेद का welding detail है यह अर फ्ट्स क मतल छोडोगा। वेल्ली करना है तो दिया है अगर आ paint के ड़गा तो थे का वेल्डिक हाया है इस्तरह से welding details एक आलग अलग बनी हुए ह्या tips तो आपको एक basic major welding details है जिसके particular उस particular sections की detailing में भी दिया रहता है पर कुछ common welding details है जो एक common sections में दिया रहता है इस तरह से यह welding w1 w2 w3 यह basic detailing यह drawings में requirement रहती है हार drawings में यह incorporate यह रहता है यह आपको specially दिया रहता है आपको उसको refer करना है तभी आपको welding करने के लिए क्या कि आपको fabrication में requirement करने पड़ेगी और fabrication करते हो क्या क्या चीज़े रहन में रखनी है उसका edges कैसे prepare करना है आपको पता लगेगा और आपको welding details वह ही से आपके drawings में पता लगेगा तो welding details से एक अलग sections आ जाता है आपको वही से welding details refer करने के बाद आपको आसानी से पना लग जाएगा कि welding के बारे में उस particular चीज़ को welding कैसे करना है और क्या उसमें care लेगी है नेक्स्ट अम देखेंगे और अपना फ्राइग श्टडी का पारामिटर लास्ट पारामिटर है रहें के drawings में नोजल और मैनॉल की detailing अलग सिती होती है और वह देने होनी जूरूरी जो अगर मैं आपको समझाने की कुश्श करों तो नोजल और मैनॉल detail यह इस particular section है यह particular section यह मैं जो cloud कर रहा हूं यह manhole का detailing यहां दिया हुआ है नोजल का detailing अलग-अलग दिया रहता है तो आपको particular हर ड्राइंग में नोजल और मैनॉल का detailing अलग से ही धूनना है और मुझानी कि आपको उस particular हर नोजल के बारे में आपको किस तरह से detailing है और ड्राइंग में अलग दिया रहता है आपको उस part details में जाके वहां से ड्राइंग के dimensions के welding welding details welding अलग से भी बना होता है या तो हो सकता हुआ सी detailing में भी दिया हो तो इस sizes सब यास इसके समझने के लिए अपको दिया है कि nozzle detailing nozzle और मैंनों का detailing अलग से बनाते हैं तो अभी तक कि तो हम पार्ट देखें वह सारे देखें क्या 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 component होते हैं क्या क्या चीजी होती है वह सब आपने वहां से अभी ड्राइंग स्टेडी करते हो क्या क्या देखना है वह सब आपन पता लगे हो फिल है क्या तो यह जो है पेशेरसल के बारे में तो एक जंदल पेशेरसल का एक ड्राइंग है लट किया हो तक आपको यह अच्छे सा ना लिखें तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर इसका एक टाउन्लोडेबल लिंक दे दूँगा इस ड्राइंग का अगर क्राइब जूम करकर आप देख से यह हो सक कोछ वीजिबल ना हो उप्यूश्ट आपको वूर यूव जे दिता हो आपको कैसे रहेगा सब चब पहले जो हमने ड्राइंग का नेम चाइड हो यह हमारा पर बार ना पता हुए और जो भी है ऊपछ को देखनी के बाद बहूद अगर आप पर्टिक्लर काम करें तो आपको पता लाग जाता है इस कौन से ड्राइंग भी प्रिट के तो शीट साइज से आपको ज़्यादा आए नहीं है पर आपको जब ड्राइंग प्रिंट कर रहे है तो वसी वक्त द्यान रखना है रहे हर डिटेलिंग आसाने से दिके इ होगा है ओके नेर्ष असके उपर जाइक इसके पर और यहां ही वहता हैा बाकि चीज़े प्लेस करने टासॉइम पर ड्राइइंगा ही आप शी इरिया में किहां इंशन जाई इस यहां पर दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है नेक्स्ट था ड्रॉइंग डिजाइन डाटा और टेक्निकल डिटेल यहां पर बने हुए यहां पर अलग से बने हुए कि इसी से इंक्रपरेट है अलग से तो आप अलग से भी कुछ डिटेलिंग है तो मैंने बताए वह मेजर डिटेलिंग है वह अतने चीज़ बाते हैं यह आप देख रहें इस सेक्शेंज में यह है नोजल सेटूल यहां पर बना हुआ है और यह जो सेक्शन है पर्टिक्छल यह है ड्राइंग्स नौड़्स का इस तरह से बता आपको फारामेटर्स नेंप्लेट हो गया प्रिविजन चार्ट हो गया वील्ल आप मैंत्यल हो गया रिजाइन और टेकनिकल डेटेल ओंड़्स हो गया नौड़ गया यह अनौजल शेटूल हो गया इस सब आप डिटेल पर पट्रइब लई यह पर इसी से सारे व्याइक में से इसको मानके तो इसमें अगर व्यू देखोके तो यह अब यह यह टॉप यूप यह और प्लाइब तो इस द्राइब में पर्टिकुलिर दो इसकी ज़रू है इसले इनके इस त्रिफ दो इब बताया यह एकविशन वी थै को अंब हमने नौजल ओरिंटेशन दिया था यह लिखा भी होता है प्लिएंटेशन और प्लान्स प्लानव्यू ऑरिंटेशन का है यह औरिंटेशन है यह डीटेल्इवीं और प्लान New यह इसमें लगने वाले components के detailing है जो nozzle और manual के detailing देखा है यह manhole के detail है यह nozzle के detailing जो previous slide में आपको समझाया है तो इस तरह सी detailing है तो सबसे पहले आपको fabrication में study करते हैं कि यह सारे components होने जरूरी है उसके बात next जो आता है वह आता है particular drawings के अंदर के component के study करने का सबसे पहले जो आप इस component के study को प्रूर्वात करें सबसे पहले आपने क्या करना है सबसे पहले इसकी विव्यूज देखने है Elevations view और Plans इसके बाद आपने reference जोना है reference कहा है reference line सबसे पहले ये दो व्यूज को लुक अप करना और इसी के बारे में सारे डाइमिशन्स का हाद दिया है कि इना दिया है क्या-क्या पार्ट इसमें लगे यहां से आपको पूरा डिटेलिंग सबसे पहले आपको ड्राइंग करना है तो आप प्लान व्यूरी प्लान वशन व्यूiction को समने जोड वे उसके बाद डीटेलिंग कर जाएं जा बめंबकर आप और यहां से पढ़ंगे ही पहले आप ईनरडिया के जिह कृएंड कि वारी बनीग क्यों आपको च्यान है Y分 आप नेक्ट आप इसकी डीटेलिंग में जा सकते हों, पहले में आपको बता हुआ, अपको इस सबसे पहले पता है कि आपको उसके बाद व्यू करने हैं, एलेशन व्यू, टॉप व्यू में क्या दिख रहा है, उसके बाद हर एक पार्ट तो इसने एक नमबरिंग दिया रहे जाए कि हर एक चीज के डीटेलिंग जो बोला है, वो हर चीज के डीटेलिंग यहां दिया हुआ है, जब आप एक बार इस दोनों व्यूज को स्टेडी कर ले, आपने देख ले कि सारे डीटेलिंग बनी इसके बाद नेस्ट आपका काम ही कि आप व्यूम रेफर करें, तो व्यूम में सबसाब पहले जो component होता है, वो देखे आप उसका identify mark आदूंड़े, जैसे कि इसमें अगर व्यूम का first identify mark shell है, यह पर आपको easy लिख नहीं रहा है, पर आप जब drawing study करके तो आपको पता लगेगा, जैसे मैं अभी एक example कर दो, सबसे पहले part देखा मैंने shells, तो आ पहले script मैंने over view किया है, ठीक है, पहले सबसे पहले आपने over view करना है, dimension समझना है, actual dimensions आपको जब एक एक चीज़ लेके जाओगे तब ही, इसका dimensionally detailing में जाना है, dimensional deep में आप पार में जाना है, पहले आपको drawing को समझना है, इसकी views क्या क्या है, detailing का, यह कौन सी detail का है, यह जब आपको समझ में है, तो आप drawing के view म से refer कीज़े, सबसे पहले, देखिए पहला marking आपको view में क्या है, one, one जो है one को आपको पता लगए कि यह जो है shell, इसको one mark दिया, तो आपको यह से पता लगएगा, तो हमारा पहला component है, वो shell, shell के बाद आपको इसको shells में, shells बनाने के लिए अगर जब हम के detailing देखेंगे, जो आगया वीडियो में हर पार्ट के detailing बताने आपको समझाएंगे कौन-कौन से dimension देखने हैं, आपको कौन-कौन से dimension drawing से कहा से लेने, वो detailing में आपको पूरा उसका और हर पार्ट के detailing के एक वीडियो बनाएगा, उसमें आपको हर एक चीज के detailing पता लगेगा, तो वही से आपको ज्यादा क्लियर होगा कि इस drawings को particular drawings से कैसे उठाते हैं, कैसी चीज हो, यहाँ पर आप मैं समझने के लिए आपको deep में study करा दे रहा हूं, drawing को कैसे study करते हैं, पर इसका detailing, actual dimensions अगर हम पार्ट detailing, जब वीडियो बनाएगा, उसमें आपको बहुत आसानी से, अंडर चार्ड़ वीडियो से, मैं एक काप पसमझा देता हूं, जैसे यह एक shell है, तो यह particular shell होगा, समझ लो, यह है, तो यानि आपको एक component देख रहे हैं, तो यह एक component यहाँ पर इसका number होगा 1, तो आपको जब इसका detailing वीडियो तो आपको इसका MOC पता लग जाए का पर, एक MOC क्या है, कभी कभी detailing separate है, हर पार्ट की separate भी बनी होती है, कभी कभी नहीं होती है, कुछ जिस चीज की नहीं होती है, वो order यहाँ से, आसानी से मिलने वाल हो रहता है, इसलिए उसका detailing separate नहीं बना रहता है, जो पार्ट को elevation और top view में समझने में dimensions की requirement है, तो उस चीज को पार्ट detailing में अलग-अलग से दिखाया रहता है, ताकि आपको easily table हो जाए और आसानी से आप पढ़ सकते, यह अगर है shell, तो इसका one marking है, तो इस one को, अभी shell अगर हम refer कर रहें, तो shell में सबसे पहले जरूरी होता है, इसका height, और इसका thickness, यह जो thickness है, यह thickness, एक ही component का आपको समझारों, इस तरह से आपने किस तरह से paper करना है, जब आप एक पार्ट को देखा आपने, तो आपको यहाँ पे size दिया रहेगा, इस प्लेट का पर्टिकुलर यह इस प्लेट से बनने वाला है, वो दिया रहे गर pipe का है, तो directly pipe का size ही दिया रहेगा, अगर नहीं है, तो आप यह particular size प्लेट से बनने वाला है, इस प्लेट का width और इस प्लेट का thickness, यह यहाँ पे इसका raw size में लिया रहेगा, यानि इस shelf को बनाने के लिए size लगने वाली है, वो आपको यहाँ से, अब यह size कैसे calculate करते हैं, जब हम layout and part detailing में जाएगी, तो उस वक ठीक है, तो यह इस तरह से shells रहेगा, यहाँ पे दिया रहेगा, यह तो shell plate लिखा रहेगा, ठीक है, पहला component के shell, shell plate, तो उसका raw size यह जो length width ठीकने से यह याँ दिया रहेगा, MOC इसका याँ दिया रहेगा, किस MOC बना हुआ है, उसके बाद इसका particular quantity कितना है, यानि अगर य इस तरह से, यानि आपको क्या करना है, हर एक चीज को below model से लेना है, उस चीज को यहाँ दुनना है, उसके dimensions, जो required dimensions, जैसे कि अभी इस shell को बनाने के लिए आपको dia और height की ज़र होते है, आप dia को देखने के लिए elevation view से भी मिल सकता है, आपको ID, या तो यहाँ नहीं मिल रहे तो आप top view refer करें के बाद आपका ID मिल जाएगा, इस height का elevation view से मिल जाएगा, यानि ये दो view के combination से आपको इस shell के all dimensions मिल जाएगा, तो इस तरह से आपको जो आपको required dimensions से वो अलग-अलग views में दूनने हैं, और उस दो views से आपको clear हो जाए कि आपका component क्या है, तो इसी तरह dimension के साथ study करना है, जब आप इस सारे wheel of material के सारे पार्ट तो refer कर थिके होंगे, तो आपको 90% से लेकि 95% से लेकि 100% से दक की drawings understanding हो जाएगी, जब आप इस सारे पार्ट और सारे चीज़े रेफर कर लेगे, तो आप समझ लेए कि आपने ये drawing को particular list study करें, तो सबसे पहले fabrication का basic यही है कि आप सबसे पहले आपको drawing मिलने के बाद आप drawing study करें, एक बार आपकी drawing study होगे तो आपकी mind में उसका एक view बन जाता है, और आप उसके according automatically काम करने लगते हो, जब आप particular fabrication शुरू करते हो, तो यह जो था मैने एक जो drawing आपको समझाए, यह जंद्र स्पेशल वेसल का drawing था, तो यही आपको समझाया है मैंने ताकि आपको आसानी रहे, next और एक दो drawing समझाया है मैंने वह भी समझा देता हूं, next जो है, वह है, fabrication drawing study for jacketed vessel, अब jacketed vessel और previous vessel में difference जाता नहीं है, सिर्फ इसमें क्या है, previous vessel के compared to jacket extra edition किया होगा, तो जो previous आपने देखा तो nameplate भी होई, develop metal वी वैसे ही रहेगा, design data भी वैसे रहेगा, notes वैसे रहेगा, nozzle schedules, इस drawing में इधर बनावाई है, nozzle schedule इस तरह से मतलब, यह component होई है, detailing इधर बनी ही हाथ, चीद की detailing यहा है, इसका elevation view इधर है, top view इधर है, welding details, इह रही है, welding details, इसके nozzle की details इधर रही, lifting hook की detail रही, इस तरह से detailing, इस तरह से jacketed vessel भी same है, previous vessel के इसाफ से ही detailing होगे है, इसमें क्या है, इस equipment को एक extra jacket है, तो इसके वैसे इस drawing में changes स्रिप additionally क्या होगे, कि आपकी detailing बनी होगी, इसमें jacket की detail जैसे है, यह jacket की detail है, तो jacket की detail एक additionally बनी रहेगी, उसके welding detail आलेक से बने रहेगी, तो याने कि जो चीज अब इसमें extra head होती जाएगी, वो previous के comparator इसमें extra head होगे, तो इस jacketed vessel में same सारी चीजे previous drawing के हिसाफ से ही रहेगी, previous drawing इस तरह से study किया हमें, उसी तरह से भी रहेगी, तो इसमें एक extra part जुड़ जाएगा, jacketed vessel, यानि जब आप develop matter पर करेंगे तो इसमें, कुछ पार्ट इसके जाकेट के भी include रहेगे, तो आप जब भी drawing study करो तो इस सारे component parameter पहले दुड़ो, उट्र parameter को पढ़ लो, उसके बाद आप इसके दोनों views पढ़ो, elevation view तो आप उसके बाद कौन सी चीज का detailing कहा बना हुआ, वो एक बार कर लो, और जब आप deep में इसको study करने लगे तो फिर हर एक component की हर एक marking के लिए से shell, dish and jacket जो भी चीज़े आप भी love motors एक एक चीज़ लेते जाओ, एक एक चीज़ को यहाँ पे ढूंटे जाओ, drawing में जब एक चीज़ ढूंटे जाओगे, उसके dimensions आप पता करते जाओगे, तो आपको हर चीज़ के बारे में, एक jacketed vessel के बारे में पत drawing steady करेंगे, limpid coil vessel की, limpid coil vessel की भी fabrication drawing सेम है, जो previous जंदल की तरह करते हैं, इसमें एक limpid part जो है, वो additional हो जाओगे, एक hitting coil externally, वो इसमें add करती गई है, तो limpid coil extra additionally, तो सिर्फ इसका detailing कुछ include होगा, बाकी इसमें कुछ नहीं होने वाला, तो याने previous जो तरह से देखे हमें उसी तर तो इस drawing में भी nameplate, same previous तरह रहेगा, उसके बाद division chart रहेगा, bill of model रहेगा, design data रहेगा, notes रहेंगे और nozzle schedule रहेगे, यह सब important रहेगा, drawing की sheets 3Dable के साफ़ रहेगा, design data में जो है, limpid की section में, limpid की design parameters रहेगे, इसमें भी आपको same elevation view, top view, दोनों ही refer करने हैं, next उसका detailing रहेगा करना है, कौन से detailing कहा है, और bill of model से आपको एक एक component लेना है, और एक component को study करना है, इसमें additionally, इतना add हुआ है, यह लिंपेट का जो है, यह आप है दिखिए, लिंपेट की detail एक additionally बनगे, यह लिंपेट की welding detail additionally बनी, दूसरा इसमें कुछ changes नहीं है, एक reactor का drawing इ करता है, नॉर्मली, वो इसमें इतना detailing नहीं होता है, पर आपको समझने के लिए आसा नहीं रहे, ज्यादा detailing में पता लगे है, इसलिए मैं एक ठोटा से complicated drawing लेह था कि आपको सारे detailing आसा आनी से बतात, तो लिंपेट कॉइल्स की जो टैंक होती है, वो भी same previous vessels की तरह ही होते और इसके study भी same, सारी drawing fabrication की drawing के study करने का procedure एक ही है, कि आप सारे उसके parameters study करें, उसके बाद उसके view study करें, उसके detailing study करें, और will of material से एक component लेके, उसके sizes, m, o, c, o, e, or verify करें, और सारे dimensions calculate करें, तो अब इसमें आपको जब fabrication drawing पूरी तरह understanding के लिए आपको जो हमारा next videos आएंगे, part detailing के लिए, हर चीज की detailing कैसे करते हैं, जब आप उस detailing कैसे करते हैं, उसको समझोगे, तो उसमें से आपको 100% fabrication drawings का knowledge हो जाएगा, अभी जो आपको 90% drawing पता लगी, पर जो हर चीज, इसमें जो, हर एक चीज है, major major चीज, जो भी चीज है, इस चीज को कैसे समझते हैं, और इस अगर इसी वीडियो में बताना दाते हैं, तो इसलिए आपको fabrication drawing study कैसे करते हैं, वो इस वीडियो में हम बताएं, और जो next job की detailing कैसे करना है, इसके लिए हम separate वीडियो बताएंगे, वहाँ पे आपको हर एक चीज का detailing करके बताएंगे, और detailing में आपको कौन सा dimension कहां से आया ह इसका layout कैसे करना है, उसके लिए भी अलग वीडियो रहेगी, ताकि फिर आपको एक fabrication की हर एक चीज के बारे में आसानी से पता लगे और आप उन सब को combination करके proper fabrication drawing study कर सके, तो इस वीडियो में हमने normally यही cover किया कि आपको सारे drawings जो समझ में है, बेसिकली तीन ड्राइंग इस कर सकते हैं, तो यह तो लास्ट में हमने तीन ड्राइंग एक्क्प्रेंग के, एक जन्रल पेशल वेशल का, एक जैकेटे वेशल का और लिंपेटे वेशल, तो इस जन्रल पेशल का एक कॉमन ड्राइंग है, आपको वही से सारा study कर सकते हो, अगर आपके equipment में एक एडिशनल जैकेट प्रोवाइड के एक जैकेटे वेशल का इसलिए हमने एक एडिशनल डाला, और लिंपेट का भी इसलिए एडिशनल डाला, ताकि आपको थोड़ा सा अंड्रेस्टांडिंग हो जाए कि एक एक्चुली है क्या, तो फरक कुछ ने स्रिफ कुछ चीज इसमें इसमें कोई एक एक इस्टरनल हीटिंग और इंटरनल हीटिंग कोई एडिशनल रहती, तो वह उसमें आ जाता है, तो मतलब उतने पास के डिटेलिंग इंक्लूड हो जाता, प्रीवेस के इम पर, और दूसरा कुछ इसमें चेंज नहीं होता, तो इस तरह से यह जो हमनें सम समझ में आ गया होगा, तो जो कुछ भी था हमने इस वीडियो में सारे ट्राइंग स्टेडी कैसे करते हैं, उसके बाद तीन और टाइप के ड्राइंग लेकर आपको समझा भी दिये, ताकि आपको आसानी से, उम्मीद करता हूँ मैं आज का हमारा वीडियो आपको काफी ब आपको अगर हमारी वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारी वीडियो कीचे कमेंट जरूर कीजिए हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और इसको और आपको नहुदा सके ऊपको अच्छा लागा। मैं आपसे रिक्विस करूँ है कि आप हमारे टूल्स को भी ज़रूर यूजियें ताकि आप हमारे टूल्स सुरू candle करते हैं तो आप आपका है काफी आयए कि डियाओ सकते हैं आप टाइम सेविंग कर सके और फास काम कर सके इसलिए आपको अंडेस्टेंडिंग के लिए यह हमने टूल्स बनाये हुए अगर आपके पास फैसा कोई आइडिया है जो टूल्स आभी तक के आपको कहें नहीं मिला हो और आप चाहते हैं कि यह चीज का अधान कीजल कर सकते हैं फैबलेट्स पर करके इंस्टाग्राम पर फालो कर सकते हैं फेस्बूक पर फालो कर सकते हैं